नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं Live Cities. देखिए, रात को साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। एक बड़ी खबर है, लेकिन दुखद खबर है। राजधानी के एक बहुत बड़े व्यापारिक घराने से आने वाले Nikhil Jalan ने अपनी जिंदगी खत्म कर ली है। उन्होंने खुद को मौत को गले लगा लिया है और ये खबर जो है पटना के व्यापारियों को, पटना के बड़े लोगों को, पटना के नामचीन लोगों को झकझोर रही है। ये Nikhil Jalan कौन है, इस बात को समझिए। Nikhil Jalan की उम्र भी बहुत नहीं थी और बहुत ही हंसमुख रहते थे। देखिए, Nikhil Jalan Patna City के Qila House वाले हैं और उस परिवार के सबसे हंसमुख चेहरा Nikhil Jalan वे हैं जिस परिवार का पटना की डाकबंगला चौराहा के करीब स्थित Hira Palace है। तो Nikhil Jalan के मौत की दुखद खबर सामने आ रही है, स्वयं को खत्म किए जाने की। पहले तो खबर ये आई कि उन्होंने गोली मारकर खुद को समाप्त किया है, लेकिन अब खबर आ रही है कि वे पंखे में लटक गए। अब देखिए, घर के जो लोग थे वे बाहर काम से निकले हुए थे। घर में परिवार के कई सदस्य रहते हैं, अलग-अलग हिस्से में रहते हैं। किला हाउस बहुत बड़ा किला हाउस है। तो देखिए, यह भी बताया जा रहा है कि इन्होंने पंखे में लटकने के पहले अपने बेटे और बेटी को फोन भी किया। बेटे और बेटी दोनों बाहर पढ़ते हैं, एक मंगलोर में एक कहीं और, और उनसे बातचीत हुई। क्या बातचीत हुई, नहीं बातचीत हुई, मतलब दोनों को उन्होंने यह नहीं बताया कि वे अपनी जिंदगी खत्म करने जा रहे हैं। पत्नी भी कहीं बाहर गई हुई थी, तो पत्नी को तो फोन नहीं किया, लेकिन इसके बाद बेटी को कुछ अनहोनी की आशंका हुई। आ, करीब साढ़े सात बजे की घटना है कि अनहोनी की घटना की आशंका हुई, तो उसने परिवार के दूसरे सदस्यों को, जिनमें Munna Jalan है, बल्ला जलान है, ये सभी पटना से वापसी के रास्ते में थे, उन्हें फोन किया कि पापा फोन नहीं उठा रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा है। इसके पहले उन्होंने फोन किया था। ये लोग बहुत तेजी से घर पहुंचे और देखा कि घर का दरवाजा बंद है जिस कमरे में रहते थे Nikhil Jalan. और जब कमरा खोला गया तो वहां वे पंखे में लटके हुए मिले। देखिए, पटना की पार्टियों में और बहुत ही सोशलाइट थे, जिससे मिलते थे बहुत ही हंसमुख तरीके से मिलते थे, जिंदा दिल इंसान थे और किसी चीज की कमी नहीं थी। भगवान ने सब कुछ दिया था। हाँ, परिवार में विवाद है, ठीक है, तो परिवार में संपत्ति को लेकर विवाद है, लेकिन दो पक्ष हैं, एक पक्ष इधर और दूसरा पक्ष उधर। पिछले दिनों वहां बहुत कुछ हुआ भी था किला हाउस में, लेकिन एक बड़ी घटना घट गई है। एनएमसीएच में उनके सब को ले जाया गया है, जहां अंत्य परीक्षण होगा, लेकिन अभी रात का वक्त हो चुका है, रात को पोस्टमार्टम नहीं हो सकता है, सुबह पोस्टमार्टम होगा। बड़ी संख्या में पटना के व्यापारी वर्ग के लोग वहां पहुंचे हुए हैं और आपस में चर्चा कर रहे हैं, आखिर निखिल को हुआ क्या।
जो इस तरीके से खुद को समाप्त करना पड़ा। वह जितना हंसमुख था, वह जितना जिंदादिल था, जिस तरीके से पार्टियों में लोगों से मिलता था जुलता था, किसी को विश्वास ही नहीं हो सकता है कि निखिल पंखा में झूलकर अपने को खत्म कर लेगा। तो आगे क्या यह भी आ, आपको हम बताएंगे। आप देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को आप Facebook पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।